राजद के पूर्व सांसद prabhunath singh जेल से अपना आपराधिक सिंडिकेट चलाते हैं। जी हां, एक विधायक की हत्या के मामले में जेल में बंद राजद के पूर्व सांसद पर एक बार फिर से आपराधिक घटनाओं को अंजाम देने का आरोप लगा है और आरोप भी ऐसा कि वे तो अब तो जेल में रहकर ही अपना आपराधिक सिंडिकेट चला रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रियदर्शन और आप देख रहे हैं news4nation। और prabhunath singh की यहां बातें इसलिए हो रही हैं क्योंकि prabhunath singh के ऊपर जो आरोप लगा है यह सब झारखंड में हुआ है और भले ही prabhunath singh जेल में बंद हों, लेकिन उनके जो आपराधिक कारनामे हैं, उनके उन कारनामों की बातें बार-बार सामने आ रही हैं और एक बार फिर से इसे लेकर के झारखंड के डीजीपी को बाकायदा पत्र लिख दिया गया है। दरअसल bihar के पूर्व विधायक तारकेश्वर सिंह ने झारखंड के हजारीबाग के केंद्रीय कारागार में बंद विधायक की हत्या के दोषी और आजीवन कारावास की सजा काट रहे राष्ट्रीय जनता दल के पूर्व सांसद prabhunath singh और उनके भाई दीनानाथ सिंह पर आपराधिक सिंडिकेट चलाने का आरोप लगाया है। जो पूर्व विधायक तारकेश्वर सिंह हैं, उन्होंने अपनी शिकायत में कहा है कि रांची आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि रिम्स में prabhunath singh और उनके भाई दीनानाथ सिंह कैंसर और बीमारी आंखों की बीमारी का इलाज करा रहे हैं, लेकिन इलाज के बहाने ही वे वहां से अपना आपराधिक सिंडिकेट चला रहे हैं। दरअसल तारकेश्वर सिंह ने इसे लेकर के झारखंड के मुख्य सचिव, झारखंड हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और झारखंड के डीजीपी को पत्र लिख करके मामले पर अपने स्तर से जांच कराने और उन्हें वापस जेल भेजने के लिए आग्रह किया है। तारकेश्वर सिंह के विधायक भाई अशोक सिंह, दरअसल तारकेश्वर सिंह वही हैं जो कि विधायक अशोक सिंह जिनकी हत्या prabhunath singh पर आरोप लगा था, उनके ये भाई हैं। और अब इस पूरे मामले में तारकेश्वर सिंह ने एक बार फिर से prabhunath singh को घेरा है। दरअसल हजारीबाग की एक विशेष अदालत ने तत्कालीन विधायक अशोक सिंह की हत्या के मामले में prabhunath singh को दोषी करार दिया था और उन्हें 18 मई 2017 को इस मामले में दोषी करार दिया गया। न केवल prabhunath singh बल्कि उनके भाई दीनानाथ सिंह और पूर्व मुखिया रितेश सिंह को भी इस मामले में दोषी ठहराया गया था। यह पूरा मामला 3 जुलाई वर्ष उन्नीस सौ पचानवे का है, जब वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में सारण जिले के मसरख से जनता दल के तत्कालीन विधायक अशोक सिंह की उनके patna स्थित आधिकारिक आवास पर बम के हमले में मौत हो गई थी। इस हमले में एक अन्य युवक अनिल कुमार सिंह की भी मौत हुई थी। इस मामले में कुल 3 लोग घायल हुए थे। इस पूरे मामले में जो आरोप लगे थे वह आरोप prabhunath singh पर था। तब तारकेश्वर सिंह ने कहा था कि वर्ष उन्नीस सौ के विधानसभा चुनाव में भारतीय प्रगतिशील पार्टी के तत्कालीन उम्मीदवार प्रभुनाथ सिंह को हराने के 90 दिन के भीतर ही तत्कालीन मशरक विधायक की हत्या कर दी गई थी और प्रभुनाथ सिंह, उनके भाई दीनानाथ सिंह ने 18 अप्रैल को रिम्स में भर्ती कराया गया है। अब कहा जा रहा है कि उन्होंने जैन मैनुअल का उल्लंघन किया है और जेल वार्ड में ही दरबार चला रहे हैं। यहीं से वे अपने रसूख का इस्तेमाल करते हुए झारखंड में और पूरे bihar में फिर से एक बार अपनी आपराधिक गतिविधियों को आगे बढ़ा रहे हैं। तारकेश्वर सिंह ने यह भी आरोप लगाया है कि प्रभुनाथ सिंह लगातार महाराजगंज में अपने समर्थकों से फोन पर बात करते हैं। ऊपर वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में एक विधायक की हत्या का आरोप लगा था, बाद में उन्हें कोर्ट ने दोषी करार दिया था। तो अब उन्हीं अशोक सिंह के भाई तारकेश्वर सिंह ने प्रभुनाथ सिंह को घेरा है और कहा है कि प्रभुनाथ सिंह जो कि रिम्स में अपना उपचार करा रहे हैं, वहां वे उपचार के बहाने अपने आपराधिक गिरोह को फिर से एक बार फला फुला रहे हैं और उनके द्वारा लगातार न केवल झारखंड में जो उनके फैले हुए गुर्गे हैं उनकी मदद से वहां आपराधिक गतिविधियों को आगे बढ़ाया जा रहा है, बल्कि वे bihar के महाराजगंज में भी लगातार अपने समर्थकों से फोन पर बात करते हैं। तो प्रभुनाथ सिंह जिनकी सांसद की सदस्यता चली गई, जिनको जेल हो चुका है, जिनके ऊपर कई आपराधिक घटनाओं को अंजाम देने का आरोप लगा था और यहां तक कि विधायक की हत्या के मामले में तो दोषी भी करार दिए जा चुके थे, उन प्रभुनाथ सिंह को लेकर के एक बार फिर से काफी गंभीर आरोप तारकेश्वर सिंह ने लगाए हैं। अब देखना महत्वपूर्ण होगा कि झारखंड सरकार इस पूरे मामले में आप प्रभुनाथ सिंह पर कोई शिकंजा कसती है या फिर तारकेश्वर सिंह ने प्रभुनाथ सिंह के खिलाफ जो आरोप लगाए हैं, ये आरोप केवल आरोप बनकर रह जाते हैं।